शहर के सर्किट हाउस रेप कांड मामले में आरोपी बनाए गए संजय त्रिपाठी के पंडरा स्थित आवास को तोड़ने के लिए mama ka bulldozer पहुंच चुका है। रीवा के सर्किट हाउस रेप कांड मामले में मुख्य आरोपी सीताराम दास को संरक्षण देने के आरोप में संजय त्रिपाठी पर कल पुलिस ने मामला पंजीबद्ध किया था। इसके बाद उसे न्यायालय में पेश कर दिया गया। वहीं उसके आवास पर प्रशासन का बुलडोजर भी चलाया गया। कार्यवाही संजय त्रिपाठी के रीवा शहर के पंडरा में बने आवास पर की गई थी। कार्यवाही के दौरान मौके पर भारी पुलिस बल भी तैनात रहा। आरोप है कि बिना परमिशन और पार्किंग व्यवस्था के अवैध रूप से निर्माण कराया गया था, जिसको लेकर ये कार्यवाही की गई। रीवा के बाहुबली कहे जाने वाले संजय त्रिपाठी के कॉम्प्लेक्स का कुछ हिस्सा गिराया गया है। कॉम्प्लेक्स रेलवे ओवर ब्रिज से लगा हुआ है। त्रिपाठी के कॉम्प्लेक्स को गिराने के लिए ब्लैक कमांडो भी बुलाए गए थे। बहुचर्चित रेप कांड का मुख्य आरोपी महंत सीताराम और उससे जुड़े पांच आरोपियों को रीवा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। शहर के सिविल लाइन थाना की पुलिस ने शनिवार को रेप के मुख्य आरोपी सीताराम की मदद करने वाले संजय त्रिपाठी, अंशुल मिश्रा, तौफीक अंसारी को रीवा कोर्ट के निर्देश पर केंद्रीय जेल रीवा के कारागार में भेज दिया। इस घटना से जुड़े विनोद पांडे को पहले ही पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.